नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने जब Punjab के लोगों को पिच किया था तो उन्होंने ये कहा था कि जैसे ही Punjab में हमारी सरकार बनेगी वैसे ही पहली कलम से 300 यूनिट फ्री बिजली हम दे देंगे। और आज का दिन है जब भगवंत मान ने फ्री बिजली को लेकर आज अनाउंसमेंट किया है, लेकिन आज सरकार को बने आम आदमी पार्टी की जो है सरकार बने Punjab में पूरे एक महीने हो गए हैं। भगवंत मान ने क्या कुछ कहा है फ्री बिजली को लेकर, आइए हम इसको आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। Punjab के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने Punjab के हर घर को प्रति महीने 300 यूनिट फ्री बिजली देने का ऐलान किया है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि इसमें कोई कैटेगरी नहीं होगी। गरीब से लेकर अमीर परिवार को दो महीने में 600 यूनिट फ्री बिजली मिलेगी। जिस परिवार का बिल दो महीने में 600 यूनिट से ज्यादा बिजली खर्च होगी उसे अपना बिल देना पड़ेगा। हालांकि पहले से 200 यूनिट छूट ले रहे एससी, बीसी और गरीब रेखा के नीचे यानी बीपीएल परिवारों को अब प्रति माह 300 यूनिट फ्री बिजली मिलेगी। उसके ऊपर वो जो बिजली खर्च करेगा सिर्फ उसी का बिल उसे देना पड़ेगा, उन्हें पूरा बिल नहीं चुकाना होगा। सरकार व्यावसायिक और औद्योगिक बिजली के रेट में कोई बढ़ोतरी नहीं करेगी। किसानों को भी मुफ्त बिजली जारी रहेगा। और इसके अलावा दो किलोवाट तक के सभी घरों का 31 दिसंबर 2021 तक का पूरा बकाया सरकार द्वारा मुआफ कर दिया गया है। बिजली निगम में भर्ती 718 कर्मचारियों को नियुक्त पद देने के बाद मान ने ये ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि सरकारों के पास पैसे की नहीं बल्कि नीयत की कमी होती है। CM भगवंत मान ने कहा कि Punjab पर तीन लाख करोड़ का कर्ज है, ये कहाँ गया? Punjab में कोई स्कूल, अस्पताल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं बनी। उन्होंने कहा कि मुझे सब पता है कि कर्जा कहाँ गया, सरकार सबकी रिकवरी करेगी। Punjab में मुफ्त बिजली के मुद्दे पर कुछ दिन पहले सियासी विवाद भी हुआ था। Punjab के चीफ सेक्रेटरी समेत बिजली निगम के बड़े अफसरों ने जो है दिल्ली जाकर Arvind Kejriwal से मीटिंग की थी, जिसके बाद विपक्षी दलों ने आरोप लगाया कि केजरीवाल जो है यहाँ के सुपर मुख्यमंत्री बनकर काम कर रहे हैं। हालांकि CM मान ने जालंधर में कहा कि उन्होंने ही अफसरों को ट्रेनिंग के लिए भेजा था, जरूरत पड़ी तो दूसरे राज्यों को भी भेजेंगे। Punjab पर करीब तीन लाख करोड़ का कर्ज है और अब 300 यूनिट मुफ्त बिजली ने सरकार खजाने पर हर वर्ष करीब 5000 करोड़ का बोझ बढ़ेगा। Punjab पहले ही खेतीबाड़ी सेक्टर को मुफ्त बिजली दे रहा है। इसके अलावा एससी, बीसी और बीपीएल परिवार को 200 यूनिट फ्री बिजली दी जाती है। इसके अलावा सरकार ने 18 साल में बड़ी उम्र की हर महिला को एक हजार रुपए देने का भी वादा किया था। माहिरों के मुताबिक इससे सरकार पर करीब 15,000 करोड़ का बोझ बढ़ेगा। और इसे लेकर अभी तक कोई ऐलान नहीं किया गया है कि आखिर महिलाओं को जो हज़ार रुपए देने की उन्होंने बात कही थी उसका क्या होगा, क्योंकि हर नाकामी के पीछे जो वजह है उस वजह का टिकरा वो फोड़ते हैं किसके सिर पे? उस वजह का टिकरा ये फोड़ते हैं केंद्र सरकार के सिर पे, उस वजह का टिकरा ये फोड़ते हैं जो सरकार है उसके ऊपर। तो साफ तौर पर जो है ये देखने के लिए मिल रहा है कि आम आदमी पार्टी बड़े-बड़े वादे कर देती है, वादे में नाकामी हासिल होती है तो केंद्र सरकार पर ला देती है। और सबसे बड़ी बात देखिए, एक जुलाई से फ्री बिजली देने की बात कही है। आज के डेट में Punjab के कई इलाकों में सात सात आठ आठ घंटे बिजली गायब है, क्योंकि गर्मी के महीने में सबसे ज्यादा बिजली की खपत होती है। जून जुलाई से बारिश का महीना आ जाता है, जून जुलाई से बारिश होने लगती है तो लोगों को ऐसे भी बिजली की खपत कम हो जाती है और बिजली की ज़रूरत भी कम हो जाती है, क्योंकि मौसम जो है वो नेचुरली ठंडा रहता है। बारिश की वजह से लोग पतले पतले ब्लैंकेट लेकर सोना शुरू कर देते हैं और अगस्त से तो हल्की हल्की ठंड की भी जो फुहार है वो देखने के लिए मिलती है। तो साफ तौर पर Arvind Kejriwal जो अपने वादे पूरे कर रहे हैं, ये लोगों के कन्वीनियंट के हिसाब से नहीं बल्कि खुद की कन्वीनियंट के हिसाब से इन वादों को वो लेकर चल रहे हैं। खुद की कन्वीनियंट के हिसाब से वो ये जो फ्री बिजली है वो दे रहे हैं, क्योंकि 300 यूनिट की खपत आखिर करेगा कौन जून जुलाई के महीने से? जून छोड़ दीजिए, जून में भी थोड़ी बहुत गर्मी रहती है, जुलाई के महीने से जब भारी बारिश शुरू हो जाती है तो उस वक्त बिजली की क्या खपत होगी? आप खुद सोचिए कि कितना स्मार्टली जो है ये कल को ये कहेंगे भी, क्योंकि इस साल के एंड में कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, दिसंबर महीने में कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। उस चुनाव में दावा करेंगे कि मैंने तो दिल्ली में भी फ्री की बिजली और इसके बाद अब मैंने Punjab में भी फ्री कर दी बिजली, लेकिन Punjab में फ्री कब की? ये देखिए किस तरीके से जनता को वहां पे जो है बेवकूफ बनाया जा रहा है कि फ्री तो कर रहे हैं बिजली, लेकिन जब इसकी ज़रूरत है तो आठ आठ घंटे बिजली कट रहे हैं, जब ज़रूरत है तो बिजली नहीं है, जब ज़रूरत है निकल जाएगी तो ये बिजली दे रहे हैं, कहेंगे कि हमने वादे पूरे कर दिए। तो ये जो है इनकी तरफ से की गई। ये मान ने इस दौरान जो है Bhagwant Mann, उन्होंने कई सारी उपलब्धियां भी गिनवाई सरकार की कि एक महीने की सरकार ने क्या कुछ कर दिखाया है, क्योंकि यही Bhagwant Mann ने Arvind Kejriwal जी ने कहा था कि 10 दिन में हमने करप्शन को खत्म कर दिया है। जरा उपलब्धियां भी आप सुनिए, क्या उपलब्धियां दी है इन्होंने। Anti corruption helpline nine five zero one two double zero two double zero की शुरुआत की। इस हेल्पलाइन वाले नंबर पर अगर आप कॉल करिएगा आपको यहाँ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। ये खुद Punjab की जनता का कंप्लेन है कि वो हेल्पलाइन नंबर पर कॉल तो करते हैं लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। दूसरी, पच्चीस हजार नई सरकारी नौकरियों का ऐलान। इन नौकरियों का हाल और बेवड़ा भी दिल्ली में दी गई नौकरियों के हिसाब से है, जो हजारों की संख्या में जो है बीस हजार पार करके नौकरी दिखा रहे हैं, महज तीन हजार छह सौ कुछ नौकरियों का रिकॉर्ड इनके पास है। तो इनमें आप समझ लीजिए कि दिल्ली की तरह Punjab में भी नौकरियों को लेकर घोटाला होने वाला है। तीसरा जो है पैंतीस हजार ठेका आधारित कर्मचारी पक्के होंगे। अब इसकी भी इनके पास रिपोर्ट है कि नहीं, क्योंकि ये हमेशा इनको आदत है जीरो बढ़ाने की, तो इस बार इसमें भी जीरो बढ़ा दिया होगा इन्होंने।
प्राइवेट स्कूलों को फीस ना बढ़ाने के निर्देश। दिल्ली में प्राइवेट स्कूल लगातार फीस बढ़ा रहे हैं, Punjab में अभी नया मॉडल ये लेकर आ रहे हैं, बोल रहे हैं प्राइवेट स्कूल है उनकी फीस नहीं बढ़ने देंगे। एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का गठन, एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का गठन कर रहे हैं। जो पुलिस ऑफिसर, कमिश्नर, जो हायर लेवल ऑफिसर है, जो इनके ऊपर एक्शन ले रहे हैं, जो भू माफियाओं पर एक्शन ले रहे हैं, उनका तबादला कर रहे हैं। तो आप देखिए कि कथनी और करनी में कितना ज्यादा जो है फर्क है। ग्रामीण विकास फंड के लिए 1000 करोड़ से ज्यादा जो है प्रज्ञप्त किए गए हैं और इसी फंड को लेने के लिए हमेशा जो है मुंह उठा के सरकार के पास चले जाते हैं, बोलते हैं 1 लाख करोड़ रुपए मुझे दे दो क्योंकि Punjab का पैसा है। किसानों को 101 करोड़ का मुआवजा, बस आप देखिए कि ये करोड़ से नीचे का जो आंकड़ा है इनके पास नहीं है। और खुद ये इन्होंने बताया कि Punjab आज के वक्त में आर्थिक स्थिति से कितना बेहाल है, कितने करोड़ का जो Punjab के ऊपर कर्ज है और फ्री यूनिट देकर ये और कर्ज बढ़ा रहे हैं। 1000 पर महिलाओं को देने की बात कही और ये कर्ज बढ़ा रहे हैं, यानी पहली सरकार की तरफ से जो कर्ज बढ़ाए गए हैं, इनकी सरकार में आने के बाद ये कर्ज दोगुना तिगुना और इसे 10 गुना करने का जो टारगेट है ये लेकर आम आदमी पार्टी की सरकार आई है। एक विधायक एक पेंशन, एक विधायक के हिसाब से एक पेंशन देने की उन्होंने बात कही है। सभी विधायकों को अतिरिक्त सुरक्षा वापस ली जाएगी। 23 मार्च को शहीद दिवस पर सरकारी अवकाश होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी बातें जो है उन्होंने की है। अब यहाँ पर हम आपको बताएं कि जहां पर आम आदमी पार्टी की सरकार है वहां की बात करते हैं। अभी हाल ही फिलहाल में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ कई सारे टॉप ब्यूरोक्रेट्स की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग के दौरान जब श्रीलंका के हालात काफी खराब थे, श्रीलंका जो है इस वक्त आर्थिक संकट से जूझ रहा है, एक पैकेट दूध सौ रुपए, एक कप चाय सौ रुपए जो है हो चुका है, खाने के लिए चीजें नहीं मिल रही है, इतनी महंगी बिक रही है चीजें। उसी वक्त ब्यूरोक्रेट्स ने कहा था कि लोक लुभावन नीतियों के वजह से ये सब कुछ हुआ है। श्रीलंका की सरकार ने, जो पिछली सरकार थी, जो सरकार है, उन्होंने जो जनता है उसे ये फ्री दे दिया, वो फ्री दे दिया, और आज के वक्त में फ्री का नतीजा है, क्योंकि कुछ भी आज के डेट में फ्री नहीं आता है। अगर कोई भी चीज़ आप फ्री दे रहे हैं, अगर एक दस रुपए की चीज़ खरीद कर आप उसको फ्री में दे रहे हैं, तो वो दस रुपए का कहीं ना कहीं यहाँ पे कर्ज जम रहा है, और ऐसे दस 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 रुपए करके दस हजार करोड़ रुपए का आंकड़ा बन जाता है। और इस बात की जानकारी नहीं समझ आती है क्योंकि दस रुपए से शुरुआत होती है। साफ तौर पर यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है। ब्यूरोक्रेट्स ने कहा था पश्चिम बंगाल, दिल्ली, Punjab, इनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब है और आने वाले वक्त में ये इनका हाल भी जो है श्रीलंका के जैसा हो जाएगा। 300 यूनिट फ्री बिजली जो देने की ये बात कर रहे हैं, क्योंकि बिजली आज के डेट में फ्री नहीं है, ये जो है केंद्र सरकार पर भी और ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है, राज्य पर भी और ज़्यादा स्ट्रेस पड़ रहा है। कहीं ना कहीं अपनी चुनावी वादाओं को गेन करने के लिए, अपनी चुनावी जीत के लिए और ये दिखाने के लिए कि उनकी पार्टी कितना बेहतर कर रही है, वो आने वाले भविष्य को अंधकार में ढकेल रहे हैं। आज की 300 यूनिट फ्री दी गई जो बिजली है वो कल के भविष्य के लिए अंधकार बनने वाली है, क्योंकि कल ऐसा हाल रहेगा कि 300 यूनिट छोड़िए, 100 यूनिट बिजली के लिए भी मुशक्कत करनी पड़ेगी, लड़ना झगड़ना पड़ेगा, जो कि श्रीलंका में हाल है। तो साफ तौर पर ये जो फ्री स्कीम चलाते हैं ये अपनी पार्टी को सत्ता में वापस लेने के लिए चलाते हैं, लेकिन कोई भी चीज़ फ्री नहीं आती है और ऐसे में सिर्फ और सिर्फ प्रेशर बढ़ेगा। हमने आपको थोड़ा विस्तार से भी बताया कि कितना प्रेशर अभी जो सरकार जो अभी हाल ही फ़िलहाल में Modi जो है केंद्र सरकार के पास गई थी और इसे इतने करोड़ रुपए जो है पैसे मांगे थे। अब ये देखिए कि कितना ज़्यादा जो है प्रेशर बढ़ने वाला है, कितना ज़्यादा जो है पहले से ही Punjab पर तीन लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। अब 300 यूनिट जो मुफ़्त बिजली देंगे, इससे खजाने पर हर वर्ष पाँच हज़ार करोड़ का बोझ बढ़ने वाला है। यानी फ्री बिजली देने से जो ऑलरेडी Punjab की आर्थिक स्थिति खराब है, तीन लाख करोड़ का कर्ज है, अब उसके ऊपर हर वर्ष यानी हर साल पाँच साल तक पकड़िए कि आम आदमी पार्टी की सरकार है सत्ता में तो एक साल में पाँच हज़ार करोड़ रुपए का बोझ बढ़ेगा जो है Punjab की सरकार पर। साथ ही इनके साथ एक और जो इन्होंने कहा था कि एक हज़ार रुपए का भी इन्होंने वादा कर दिया कि महिलाओं को एक हज़ार देंगे, उसकी भी मुताबिक सरकार पर करीब पंद्रह हज़ार करोड़ का बोझ बढ़ेगा। यानी आप कैलकुलेट करिए, तीन जो है तीन लाख करोड़ के कर्ज वाली जो आर्थिक स्थिति से जूझ रही राज्य राज्य जो है, राज्य है, उसके ऊपर अब हर वर्ष आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के वजह से पाँच हज़ार करोड़ का बोझ बढ़ेगा फ्री इलेक्ट्रिसिटी की वजह से, पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का बोझ बढ़ेगा, एक हज़ार रुपए जो उन्होंने देने की बात कही है इससे। तो जो कर्ज जो है, जिसको इन्होंने कहा कि हम उसको वापस करेंगे, इसको ठीक करेंगे, और आप देखिए कि पाँच सालों में अगर इस हिसाब से कर्ज बढ़ते रहा राज्य सरकार पे तो Punjab की आर्थिक स्थिति आने वाले पाँच सालों में क्या हो सकती है, इसका अंदाजा आप कैलकुलेट करके लगा सकते हैं। तो साफ तौर पर हमने आपको ये पूरा मामला बड़े ही विस्तार से बता दिया, हमने आपको पूरे आंकड़े के साथ, मैथमेटिक्स के साथ बताया कि आखिर क्या कुछ हो सकता है Punjab में अगर इस तरीके से Punjab में फ्री इलेक्ट्रिसिटी और कहीं ना कहीं लोक लुभावन वादे जो है सरकार की तरफ से किए जाएंगे। तो, तो साफ तौर पर इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।